आज फिर हम लोग इतिहास के विषय से एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक लेके आए हैं और इसकी शुरुआत ऑलरेडी हम लोग कर चुके हैं। ये है अशोक के शिलालेख से संबंधित तथ्य। पिछली बार जो हम लोगों ने बात किया था जिस वीडियो में, उसमें हम लोगों ने ये बात किया था कि जो अशोक के बृहद शिलालेख हैं, चौदह बृहद शिलालेख, वो किन किन स्थानों पर पाए गए हैं। तो जैसे पिछले वीडियो में आप लोग को मैंने बताया था कि आठ स्थलों पे ये विभिन्न शिलालेख पाए गए थे। उन स्थलों में दो आज की डेट में पाकिस्तान में है, जैसे मनसेरा, दूसरा शाहबाजगढ़ी, और भारत की अगर बात किया जाए कलसी देहरादून में, या उत्तराखंड की बात कर लीजिए उत्तराखंड में। उड़ीसा में दो, एक धौली, एक दूसरा जौगड़ा। तो एक दो तीन चार पाँच, येरागुडी आंध्र प्रदेश कुर्नूल जिला में ये, इसके बाद सोपारा महाराष्ट्र में और गिरनार गुजरात में। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, इन आठ स्थलों पे अशोक के शिलालेख पाए गए थे। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि इन शिलालेखों में बात की गई, बात क्या की गई है। तो <clears throat> इसका जो बृहद शिलालेख एक है उसमें क्या बात कही गई है उसको हम जानेंगे। देखिए, इस शिलालेख में कहा गया यह है कि पशु हत्या और उत्सव समारोह, पशु हत्या और उत्सव समारोह पर प्रतिबंध लगा दिया है इन्होंने, ये बात कही गई है। इसके साथ इन्होंने ये कहा है कि अशोक के रसोई घर में, मतलब किचन में, पहले क्या होते थे कि दो मोर और एक हिरन पका करता था। <clears throat> जो मैंने ये लिखा है इसको थोड़ा सा मैं मिटा देता हूं, आप एकदम अच्छे तरीके से देखिए इसको, राइट। उनके रसोई घर में दो मोर और एक हिरन पका करता था, ठीक है, या ये कहें कि रोज मारे जाते थे। लेकिन भविष्य में अशोक ने ये कहा कि ये पूरी तरीके से बंद कर दिया जाएगा, ठीक है, इनकी हत्या भी प्रतिबंधित हो जाएगी। दूसरे बृहद शिलालेख में ये कहा गया है कि देवताओं के प्रियदर्शी के राज्य के सभी स्थानों पर उसके सीमांतवर्ती राजाओं, <clears throat> समझिए यहाँ पे सीमांतवर्ती राजाओं जैसे चोल, पांड्य, सारिपुत्र, केरल पुत्र और ताम्रपाणी, ये पूरे ये वाला जो पोर्शन आप लोग देख रहे हैं इसमें ये राज्य आएंगे। कौन से? पांड्य, चोला, सारिपुत्र और केरल पुत्र।
ये सीमावर्ती राज्य क्षेत्र हो गया। इसके साथ अगर नॉर्थ में बात करो तो ग्रेको बैक्टीरियन ये वाला, ठीक है, जिसको बात बात बोली जा रही है यवन राजा अत्योक और अंत्योक के पड़ोसी राज्यों में पशुओं और मनुष्यों के चिकित्सा का प्रबंधन की बात की गई है। किसमें? बृहद शिलालेख दो में। इसके साथ इस शिलालेख में यह बात बोली गई है कि मार्ग में, रास्ते में वृक्षारोपण की बात की जा रही है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये जैसे मान लीजिए ये सड़क है, आज की डेट में जो सड़क होती है सड़कों के किनारे वृक्ष लगे होते हैं, तो सड़कों के किनारे वृक्ष लगाने की बात अशोक के बृहद शिलालेख दो में ही कही गई है। और ये बात समझिए कि आज से लगभग लगभग बाईस तेईस सौ साल पहले की बात है, ठीक है। अब दूसरी बात इन्होंने ये भी कहा है कि कुएं खुदवाने की बात इन्होंने की है, ठीक है। ये कुआं आप देख सकते हैं, ठीक। तो बृहद शिलालेख दो में पेड़ों के सड़कों के किनारे पेड़ लगाने की बात और कुएं खुदवाने की बात की गई है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, बृहद शिलालेख तीन की बात कर लेते हैं। इस शिलालेख में अशोक ने कहा है कि मैंने, यहाँ पे अशोक की स्टेटमेंट है, मैंने अभिषेक के बारहवें वर्ष यह आज्ञा जारी की है। मतलब राजा अभिषेक जब वो राजगद्दी पे बैठता है उसके बारहवें वर्ष वो क्या आज्ञा देता है कि जो उसके उच्च अधिकारी हैं, जैसे अधिकारियों में युक्तक, राजुक और प्रादेशिक, अन्य कार्यों के अलावा वो क्या करेंगे कि अपने पांचवें वर्ष, हर पांचवें वर्ष ये बताएंगे लोगों को कि अपने माता पिता की सेवा करनी चाहिए। इस तरीके से ब्राह्मण और श्रमण तथा मित्रों, ब्राह्मण, श्रमण तथा मित्रों के प्रति उदार रहना चाहिए, ठीक। इसके साथ थोड़ा सा व्यय कीजिए और थोड़ा सा संचय करने की बात अशोक कहता है। बृहद शिलालेख चार की बात करते हैं हम लोग। बृहद शिलालेख चार में धम्म नीति से संबंधित महत्वपूर्ण विचार हैं। इसमें कहा गया है कि धम्म की नीतियों द्वारा अनैतिक, अनैतिकता तथा ब्राह्मण एवं श्रमणों के प्रति निरादर की प्रवृत्ति, हिंसा, मित्रों तथा रिश्तेदारों के साथ अशोभनीय व्यवहार तथा इसी तरह के अन्य कार्यों का नियंत्रण होना चाहिए। या ये कहा जाए कि इसमें नियंत्रण हुआ है, इसकी बात इन्होंने की है। तीसरे में क्या कहा है उन्होंने कि ब्राह्मण, श्रमण और मित्र परिजनों के प्रति उदार होना चाहिए, व्यय जो है कम करना चाहिए, ठीक, और थोड़ा ही संचय करना चाहिए। इसके साथ इसमें इस बात को एशर्ट, इस बात पे जोर दिया गया है कि ये बात जो है वो अचीव कर ली गई। ये जो टारगेट, ये ये जो लक्ष्य रखा जाता था वो उनके समाज में या उस साम्राज्य में दिखने लगा। अब हम बात करेंगे पांचवें बृहद शिलालेख की। इसमें अशोक बोलता है कि मैंने अभिषेक के तेरहवें वर्ष धम्म महामात्रों को नियुक्ति की, ठीक है। धर्म महामात्रों से मतलब धर्म गुरु से समझिए या धर्माचार्यों से समझिए आप। इनकी नियुक्ति धार्मिक संप्रदायों में धर्म की रक्षा और अभिवृद्धि के लिए तथा धार्मिक लोगों के लिए और सुख के लिए किया गया है, ठीक है। तो धर्म महामात्रों की नियुक्ति की बात शिलालेख पांच में की गई है। अब बृहद शिलालेख छठे की बात करें, इस शिलालेख में धर्म महामात्रों के लिए आदेश है, उनसे कहा गया है कि वे राजा के समक्ष किसी भी सूचना किसी भी सूचना को ला सकते हैं और किसी भी समय में। अगर मान लें कि राजा कितना भी व्यस्त हो, कि कोई भी कार्य वो कर रहा हो, लेकिन इनको ये अधिकार था कि किसी भी कंडीशन में वो आके वो राजा को अपनी सूचना जो है वो दे सकते थे, ठीक है। इसके साथ <clears throat> वो अशोक ये कहता है कि मैं जो कार्य करता हूं उसका प्रयोजन यह है कि प्राणी मात्र का जो ऋण मेरे ऊपर है उससे मैं मुक्त हो जाऊं। सोचिए कितनी यह महानता की बात है एक राजा के लिए कि राजा अपनी प्रजा का अपने आप को ऋणी समझता है, कर्जदार समझता है, और इस कर्ज को उतारना कैसे, प्रजा की भलाई करके। अब आते हैं शिलालेख सात। इस शिलालेख में कहा गया है कि प्रियदर्शी चाहता है, यहाँ पे देखिए अपने आप को अशोक प्रियदर्शी बोलता है, ठीक है। प्रियदर्शी चाहता है कि सब संप्रदायों के मनुष्य सब जगह निवास करें, ठीक है। कोई भी संप्रदाय का कोई एक ऐसा नहीं कि हम यहीं पे रहें, वो वहां पे ना रहें, ये यहाँ पे रहें, इस तरह की बात नहीं, सभी जो है सभी जगह पे रह सकें, ठीक है। तो ये रिलीजियस टॉलरेंस या सांप्रदायिक सौहार्द की बात यहाँ पे उसने की है, क्योंकि सभी संप्रदाय का मूल संयम और आत्मशुद्धि है। समझ रहे हैं? यहाँ पे ये कहता है कि सभी संप्रदायों का मूल संयम और आत्मशुद्धि है, और इसी में वर्णित है कि संयम और आत्मशुद्धि का होना आवश्यक है। दूसरी अनुपस्थिति में मनुष्य निश्चित ही नीच हो जाता है। ये अशोक के शब्द हैं। अब आते हैं बृहद शिलालेख आठ। इस शिलालेख में वर्णन है कि सम्राट ने अपने अभिषेक के दसवें वर्ष, जो आप लोग इस शिलालेखों में आप देख रहे हैं कि बारहवें वर्ष, तेरहवें वर्ष, आठवें वर्ष, दसवें वर्ष, इसको भी आपको याद रखना चाहिए। प्रश्न ये पूछा जाता है कि वह अपने कौन से वर्ष में, राजाभिषेक के कौन से वर्ष में कौन सी बात कही थी, ठीक है। तो दसवें वर्ष बाद वह संबोधि की यात्रा करता, जिसे धर्म यात्राओं की नींव पड़ी। संबोधि का मतलब जहां पे महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, बोध गया, वहां पे वो जाता है। कब? दसवें वर्ष। तो आपसे अगर पूछा जाए कि वो महात्मा बुद्ध को जहाँ पे ज्ञान प्राप्त हुआ था बोध गया, वहां पे वो कब जाता है? तो अपना राज्याभिषेक के दसवें वर्ष। तो इस तरह के प्रश्न बनते हैं, ठीक, इसी वजह से अशोक the great था। अब आते हैं बृहद शिलालेख नौ पे। इसमें कहा गया है कि लोग विवाहों तथा अनेक अवसरों पर मंगलाचरण करते हैं। मंगलाचरण का मतलब कि जो धार्मिक अनुष्ठान होते हैं, ठीक, उसके कहने का मतलब कि ये फलहीन है, इसका कोई रिजल्ट नहीं निकलना है। करना क्या चाहिए? धम्म मंगलाचरण करने चाहिए। धम, तो धम्म मंगलाचरण के मतलब, उसका मतलब क्या है? इसमें दासों और प्राणियों के साथ आत्मसंयम का व्यवहार कीजिए, सब धम्म मंगलाचरण है। इसमें यह भी कहा है कि दान सबसे श्रेष्ठ अगर कोई चीज है तो वो दान है। दसवें में बात ये की गई है शिलालेख दस में कि इसमें ख्याति एवं गौरव की निंदा की गई है, मतलब कि ख्याति और गौरव के प्रति ललायत नहीं रहना चाहिए। क्या करना चाहिए मनुष्य को? मनुष्य को अपनी श्रेष्ठता पर विचार करनी चाहिए। किस पे? अपनी श्रेष्ठता पर विचार प्रकट मतलब करनी चाहिए। तो श्रेष्ठता पे ज्यादा जोर दीजिए, ये नहीं कि आप ख्याति और कितना गौरव है, ठीक है। नेक्स्ट, बृहद शिलालेख ग्यारह। इस शिलालेख में धम्म नीति की व्याख्या की गई है। इसमें बड़ों का आदर, पशु हत्या न करने तथा मित्रों के प्रति उदारता पर बल दिया गया है, ठीक है। बारहवें की बात करें, इस शिलालेख में पुनः संप्रदायों के बीच सहिष्णुता का निदान किया गया है। तो ग्यारहवें में क्या है कि पशु हत्या नहीं करनी है, ये गलत है। और बारहवें अभिलेख में जो है सभी धर्म एक साथ रिलीजियस टॉलरेंस की बात की गई है, ठीक है। तो सब धर्मों को जो है वो जगह मिले। तो बारहवें में पुनः संप्रदायों के बीच सहिष्णुता का निवेदन किया गया है। अब आते हैं तेरहवां, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। बृहद शिलालेख तेरह में यह बात की गई है कि कलिंग विजय का वर्णन है इसमें। इसमें कहा गया है कि अशोक ने अभिषेक के आठ वर्ष बाद, कितने? आठ वर्ष बाद कलिंग देश को विजित किया था। अब इसमें हुआ क्या था, लगभग डेढ़ लाख लोगों को तो उसने कैद कर लिया था और इस युद्ध में एक लाख लोग मारे गए थे। कितने? एक लाख लोग मारे गए थे। इसमें यह भी वर्णन है कि यवनों प्रदेश, मतलब ग्रीक्स की बात की जा रही है कि प्रदेश को छोड़कर कोई ऐसा प्रदेश नहीं था जहां पे ब्राह्मण और श्रमण समुदाय के लोग न रहते हों। इसका मतलब इसमें यह बताया जाता है कि इसकी टेरिटरी जो है, अशोक की टेरिटरी कितनी एक्सटेंडेड हो गई थी। इसका जो राज्य क्षेत्र था बहुत दूर तक फैला हुआ था। ओके, इसके साथ जो बहुत इंपॉर्टेंट बात तेरहवें अभिलेख में, शिलालेख में की गई है वो ये है कि इसने ये बोला है कि मेरे पुत्र अथवा प्रपौत्र नई विजयों के बारे में न सोचें, मतलब युद्ध न करने की बात करता है, और जो विजय उन्हें प्राप्त हुई है उनको हल्के फुल्के ढंग के साथ संतुष्ट हो जाएं।
अब ये सोचिए, ये ज्ञान मिला कब? जब एक लाख लोगों की हत्या हो चुकी कलिंग युद्ध में और डेढ़ लाख लोग जो बंदी बनाए गए, तब इसको ज्ञान आया कि युद्ध करना जो है अच्छी बात नहीं है। अब इसके बाद हम लोग बात करेंगे <clears throat> नेक्स्ट चौदहवें शिलालेख में, बृहद शिलालेख में। इस शिलालेख में कहा गया है कि यह लिपि कहीं मध्यम और कहीं विस्तृत रूप में लिखवाई गई है। ठीक, मैं आगे, अशोक कहता है कि मैं आगे और भी लेख खुदवाऊंगा और संभवतः इन लेखों में कोई त्रुटि रह गई हो, तो आगे अपना काम और कंटिन्यू रखेगा और जो जो ये काम करेगा अशोक, वो उसको फिर आगे के अभिलेखों में, शिलालेखों में जो है वर्णन करने की बात करता है। ठीक है, तो ये जो थे, ये एक से लेकर चौदह बृहद शिलालेख में जो बातें थीं उसके बारे में ये वीडियो था। ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा, आप इसमें क्या संशोधन देखना चाहते हैं और क्या नए इनपुट्स इसमें डाले जा सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है आप अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और हम कोशिश करेंगे कि इन त्रुटियों में हम सुधार करें। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।